Mishra welcome back to my YouTube channel. Students आज हम Class 6 Vasant भाग एक से चैप्टर नंबर टू जिसका शीर्षक है बचपन, इसके mcq क्वेश्चंस देखेंगे। इस पार्ट में जो लेखिका है वो अपने बचपन के बारे में बता रही हैं। तो लेखिका का जो जन्म हुआ था वो पिछली शताब्दी में हुआ था। तो अभी लेखिका की जो उम्र है वो हमारी जो दादी हैं या नानी के जितनी होगी। तो बचपन से लेके आज तक उनके जीवन में, उनके खाने से लेकर उनके कपड़ों तक जिस प्रकार परिवर्तन आया है उसका वर्णन उन्होंने इस पार्ट में किया है। तो चलिए देखते हैं हम इसके mcq क्वेश्चंस। फर्स्ट है, लेखिका बचपन में कौन-कौन सी चीज़ें मज़े लेकर खाती थी? इसके ऑप्शन से फर्स्ट चने, सेकंड चॉकलेट, थर्ड चने और चॉकलेट दोनों, फोर इनमें से कोई नहीं। तो लेखिका जो है बचपन में कौन सी चीज़ें मज़े लेकर खाती थी? वो है चॉकलेट। तो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखिका बचपन में कैसे कपड़े पहनती थी? इसके ऑप्शन से फर्स्ट हल्के रंग के, सेकंड काले, थर्ड पीले, फोर रंग बिरंगे। तो लेखिका जो है बचपन में कैसे कपड़े पहनती थी? लेखिका बचपन में जो है रंग बिरंगे कपड़े पहनती थी। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या काम करती थी? इसके ऑप्शन से फर्स्ट वो विद्यालय जाती थी, सेकंड वो पौधों की देखरेख करती थी, थर्ड वो नृत्य करती थी, फोर वो अपने मोजे व जूते पॉलिश करती थी। तो लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या काम करती थी? वो अपने मोजे व जूते पॉलिश करती थी। ऑप्शन फोर यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पहले गीत सुनने के लिए क्या साधन थे? इसके ऑप्शन से first radio, second TV, third gramophone, four CD player. तो पहले गीत सुनने के लिए क्या साधन थे? ऑप्शन थर्ड जो है यहाँ पे राइट होगा, ग्रामोफोन जो था वही एक साधन था। पहले रेडियो टीवी नहीं हुआ करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बचपन पाठ की लेखिका का क्या नाम है? इसके ऑप्शन से first Krishna Sobti, second Uma Priyavada Priyamvada, third Mahadevi Verma, four Subhadra Kumari Chauhan. तो बचपन पाठ की जो है वो लेखिका कौन है? बचपन पाठ की लेखिका है कृष्णा सोबती। फर्स्ट जो ऑप्शन है वो राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या काम करती थी? इसके ऑप्शन हैं फर्स्ट वो मंदिर जाती थी, सेकंड वो सबके लिए नाश्ता तैयार करती थी, थर्ड वो संगीत सीखती थी, फोर वो अपने मोजे धोती व जूते पॉलिश करती थी। तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन फोर, वो अपने मोजे जूते वो धोती पॉलिश करती थी, मोजे धोती थी और जूते पॉलिश करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बचपन में लेखिका को क्या करना अच्छा लगता था? तो इसके ऑप्शन से फर्स्ट दुपट्टा ओढ़ना, सेकंड टोपी पहनना, थर्ड सिर नंगा पखना रखना सॉरी, फोर रुमाल ओढ़ना। तो बचपन में लेखिका को क्या करना अच्छा लगता था? बचपन में जो है लेखिका को टोपी पहनना अच्छा लगता था। तो ऑप्शन सेकेंड यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, परिवार में लोग लेखिका को क्या कहकर पुकारते थे? इसके ऑप्शन है फर्स्ट दीदी, सेकंड मौसी, थर्ड बहन, फोर जीजी। तो परिवार के जो लोग थे वो दी क्या कहकर पुकारते थे? वो जीजी कहकर पुकारते थे। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेखिका अब अपने को कैसा महसूस करती हैं? तो इसके ऑप्शन हैं फर्स्ट अच्छा, सेकंड बुरा, थर्ड सयाना, फोर असहज। तो लेखिका अब अपने आप को कैसा महसूस करती हैं? वो अपने आप को बहुत ही सयाना महसूस करती हैं। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बचपन में पैरों में छाले क्यों पड़ जाते थे? इसके ऑप्शन है फर्स्ट पैदल चलने से, सेकंड चढ़ाई करने से, थर्ड तेज चलने से, फोर नए जूते पहनने से। तो बचपन में उनके पैरों में छाले कैसे पड़ जाते थे? नए जूते पहनने से, क्योंकि उस समय इतनी तकनीक नहीं थी कि अच्छे अच्छे सोल प्रकार के सोल मिले। तो जब भी नए जूते पहनते थे उसमें क्या पड़ जाते थे? छाले पड़ जाते थे पैरों में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो लेखिका के मन में अब कैसे कपड़े पहनने की इच्छा होती है? इसके ऑप्शन है फर्स्ट चॉकलेटी, सेकंड सफ़ेद, थर्ड लाल, फोर रंग बिरंगी। तो लेखिका के मन में जो अब है सफ़ेद कपड़े पहनने की इच्छा होती है। तो ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लेखिका यहाँ किस तरह की मॉल रोड की बात, मॉल रोड की बात कर रही है? तो लेखिका जो है इसके ऑप्शंस देख लेते हैं, फर्स्ट दिल्ली शहर की, सेकंड देहरादून की, थर्ड शिमला की, फोर मसूरी की। तो लेखिका किस शहर की बात कर रही हैं? लेखिका जो है शिमला की बात कर रही हैं। तो ऑप्शन थर्ड राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हर शनिवार को लेखिका को क्या पीना पड़ता था? इसके ऑप्शन है फर्स्ट दूध, सेकंड चाय, third coffee, four olive oil. तो हर शनिवार को लेखिका को क्या पीना पड़ता था? ऑलिव ऑयल पीना पड़ता था। किस लिए? दवा के रूप में उनको पिलाया जाता था। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेखिका के बचपन की कुल्फ़ी अब क्या हो गई है? इसके ऑप्शन से फर्स्ट रबड़ी, सेकंड फलूदा, थर्ड आइसक्रीम और फोर्थ ठंडाई। तो लेखिका के बचपन की कुल्फ़ी अब क्या बन गई है? आइसक्रीम बन गई है। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लेखिका को हर शनिवार की सुबह अच्छी नहीं लगती थी क्योंकि, इसके ऑप्शन है फर्स्ट क्योंकि विद्यालय जाना पड़ता था, सेकंड क्योंकि जूते एवं जुराब साफ करना पड़ता था, थर्ड है क्योंकि ऑलिव ऑयल पीना पड़ता था, क्योंकि फोर है क्योंकि घर का काम करना पड़ता था। तो लेखिका को शनिवार की सुबह क्यों नहीं अच्छी लगती थी? क्योंकि उन्हें जो है ऑलिव ऑयल पीना पड़ता था। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पे राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खट्टा मीठा स्वाद किसका होता था? इसके ऑप्शन है फर्स्ट जामुन का, सेकंड काफल का, थर्ड चॉकलेट का, फोर्थ चने का। तो खट्टा मीठा स्वाद किसका होता था? सेकंड ऑप्शन काफल का होता था। तो सेकंड राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दोनों बच्चों को किसने सुलाया था? इसके ऑप्शन है फर्स्ट बाबूजी ने, सेकंड अम्मा जी ने, थर्ड ताई जी ने, फोर्थ चाची जी ने। तो दोनों बच्चों को किसने सुलाया था? अम्मा जी ने सुलाया था। तो ऑप्शन सेकंड यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पहाड़ों के मुखड़े गहराने का क्या अर्थ है? इसके ऑप्शन से फर्स्ट प्रकाश हो जाना, सेकंड पहाड़ पर सूर्य की रोशनी पड़ना, थर्ड बत्तियां जल जाना, फोर्थ धीरे धीरे अंधेरा छा जाना। तो पहाड़ों के मुखड़े गहराने से मतलब क्या होता है? धीरे धीरे अंधेरा छा जाना। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा गीत हर बच्चे को आता था? इसके ऑप्शन है फर्स्ट बच्चे मन के सच्चे, सेकंड सारे जहां से अच्छा, थर्ड दे दे दी हमें आज़ादी, फोर्थ चना जोर गरम। तो कौन सी गीत हर बच्चे को आता था? तो इसका ऑप्शंस क्या है? फोर चना जोर गरम, ये राइट होगा। ये गीत हर बच्चे को उस समय आता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेखिका को हफ्ते में क्या खरीदने की छूट थी? इसके ऑप्शन से first chocolate, second Coke Pepsi, third patties, four उपरोक्त सभी। तो लेखिका को हफ्ते में एक दिन क्या खरीदने की छूट थी? चॉकलेट, मतलब ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, दुकान के शोरूम में किसका मॉडल बना हुआ था? इसका ऑप्शन है फर्स्ट बस का, सेकंड पहाड़ी का, थर्ड शिमला का, फोर्थ ट्रेन का। तो दुकान के शोरूम में किसका मॉडल बना हुआ था? ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। तो ऑप्शन फोर यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लेखिका को सप्ताह में कितनी बार चॉकलेट खरीदने की छूट थी? तो इसके ऑप्शन है फर्स्ट एक बार, सेकंड दो बार, थर्ड तीन बार, फोर्थ चार बार। तो लेखिका को सप्ताह में जो है एक बार ही चॉकलेट खरीदने की छूट थी। तो ऑप्शन जो फर्स्ट है वो राइट है। नेक्स्ट देख लेते हैं, लेखिका को, लेखिका का जन्म किस सदी में हुआ था? तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं, फर्स्ट अट्ठारहवीं सदी में, सेकंड बीसवीं सदी में, थर्ड इक्कीसवीं सदी में, फोर बाईसवीं सदी में। तो लेखिका का जन्म किस में हुआ था? बीसवीं सदी में हुआ था। ऑप्शन टू यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेखिका जब चश्मा लगाती थी तो उनका चचेरा भाई क्या कहकर चिढ़ाता था? इसके ऑप्शन से फर्स्ट बंदर, सेकंड लंगूर, थर्ड चिंपांजी, फोर्थ गौरैया। तो लेखिका जब चश्मा लगाती थी तो उनका जो भाई है उन्हें लंगूर बोलकर चिढ़ाता था। तो ऑप्शन सेकंड यहाँ पे राइट है। यहाँ पे इसके सारे mcq क्वेश्चंस एंड होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके प्रश्नोत्तर के साथ मिलेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक भी करिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलिए। वहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट की पीडीएफ मिलेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन आंसर के साथ। Bye bye students, take care.